दोस्तों, आज की इस कहानी का शीर्षक है राय यानी ओपिनियन। दोस्तों, आपने यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया अभी सब्सक्राइब करिए और वीडियो पसंद आए तो लिखे जरूर करना। मेरा नाम है प्रभाकर गुप्ता। मान लो आप धूप में कहीं जा रहे हो, पसीने से तरबतर, बहुत प्यासे, पर कहीं भी पानी नहीं मिल रहा। ऐसे में आप एक वृक्ष की छाया में थकान मिटाने के लिए खड़े हो जाते हो। तभी आपकी निगाह सामने चार मंजिला मकान पर जाती है। मन में ख्याल आता है, एक साले लोगों को लूटकर करोड़पति हो रहे हैं। तभी अचानक इमारत की चौथी मंजिल की खिड़की खुलती है और आपकी उस व्यक्ति से आंखें मिलती है। आपकी स्थिति देखकर वह व्यक्ति हाथ के इशारे से आपको पानी के लिए पूछता है। आपने तत्काल उस व्यक्ति पर एक राय बनाई। दो, कितना सहृदय व्यक्ति है। उस व्यक्ति के लिए यह आपकी दूसरी राय है। आदमी नीचे आने का इशारा करता है और खिड़की बंद कर देता है। आप पानी लेने तेज कदमों से उसके दरवाजे पर पहुंचते हैं, लेकिन नीचे का दरवाजा पंद्रह मिनट बाद भी नहीं खुलता। अब उस व्यक्ति के बारे में आपकी क्या राय है? आप उसे मन ही मन गालियां देते हैं। तीन, धोखेबाज, बेवकूफ, उल्लू का पट्ठा, ढीला, आलसी, कहीं का। यह आपकी तीसरी राय है। थोड़ी देर बाद दरवाजा खुलता है और आदमी कहता है, मुझे देरी के लिए खेद है, लेकिन आपकी हालत देखकर मैंने आपको पानी के बजाय नींबू पानी देना सबसे अच्छा समझा, इसलिए थोड़ा लंबा समय लगा। सोचिए उस व्यक्ति के बारे में अब आपकी क्या राय है? चार, कितना नेक इंसान है। अब जैसे ही आप शरबत को अपनी जीभ पर लगाते हैं, आपको पता चलता है कि इसमें चीनी नहीं है। अब सोचिए उस व्यक्ति के बारे में क्या राय है। पांच, बेवकूफ, नालायक, कंजूस कहीं का। आपके चेहरे को खट्टेपन से भरा हुआ देखकर व्यक्ति धीरे से चीनी का एक पाउच निकालता है और कहता है, माफ कीजिए, मुझे पता नहीं था आप कितनी चीनी लेंगे, इसलिए अलग से चीनी ले आया। आप जितनी चाहें उतना डाल लें। अब उसी व्यक्ति के बारे में आपकी क्या राय होगी? छह, अब आप मनन कीजिए। एक सामान्य सी स्थिति में भी अगर हमारी राय इतनी खोखली है और लगातार बदलती जा रही है, तो क्या हम किसी भी बारे में राय देने के लायक है या नहीं? इसलिए किसी के बारे में जल्दी राय ना बनाइए। कौन किस परिस्थिति या स्थिति में क्या कर रहा है, ये वो ही बेहतर जानता है।
हो सकता है अपनी अपनी स्थिति से आप भी ठीक हो और दूसरा भी ठीक हो। वास्तव में दुनिया में हम सभी को इतना समझ में आया है कि अगर कोई व्यक्ति हमारी अपेक्षाओं के अनुरूप व्यवहार करता है तो अच्छा है, अन्यथा वह बुरा है। कृपया गंभीरता से विचार करें।